खबर श्रीगंगानगर से है, जहां जस्सा सिंह मार्ग पर स्कूली बच्चों की बस का अगला टायर सीवर लाइन के गड्ढे में फंस गया और जिसके चलते स्कूली बच्चों के परिजनों ने RUIDP प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और भांबू चौक पर धरने पर बैठ गए। वहीं प्रदर्शन की सूचना पाकर पुलिस और RUIDP के अधिकारी पंचम पूर्वेंद्र भी मौके पर पहुंचे और वार्ता के दौरान परिजनों ने एक सप्ताह में सड़क निर्माण और लापरवाही बरतने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। वहीं अधिकारियों ने आश्वासन के बाद ये पूरा मामला शांत हो पाया। श्रीगंगानगर से खबर बता रहे हैं, जहां RUIDP पर लापरवाही का आरोप लगाया है परिजनों ने और धरने पर भी बैठ गए और उसके बाद अधिकारियों के आश्वासन से ये बाद में पूरा मामला शांत हो पाया। सीवर लाइन में गड्ढे में फंसी स्कूल बस ने पूरा मामला गर्मा दिया। श्रीगंगानगर से खबर बता रहे हैं, जहां बच्चों के परिजनों ने धरना दिया है, RUIDP पर लापरवाही का आरोप लगाया है और बाद में RUIDP के अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर आश्वासन के बाद ये पूरा मामला शांत करवाया। बच्चों के परिजनों ने धरना दिया है और साथ ही आरोप लगाया है RUIDP पर लापरवाही का। श्रीगंगानगर से आपको खबर बता रहे हैं, अधिकारियों के आश्वासन के बाद फिर ये पूरा मामला शांत हो पाया। RUIDP के अधिकारी मौके पर पहुंचे, धरने को देखते हुए मामले को शांत करवाने के लिए आश्वासन दिया और उसके बाद बच्चों के परिजनों ने धरना खत्म किया। लापरवाही का भी आरोप लगाया है RUIDP पर। श्रीगंगानगर से लगातार खबर बता रहे हैं, अधिकारियों के आश्वासन के बाद ये पूरा मामला शांत हो पाया।